मौसम से तो जुड़ा हुआ है अब दिल्ली में भी वर्षापना दस्तक देना प्रारम किया है दिगी फिर भी नब भार की गर्मी कम हो रही है और पता नहीं अंदर भी गर्मी कम होगी कि नहीं होगी यह कालखंड एक प्रकार से बहुत महत्वपूर्ण है यह आजहादी के अमरित महत्वचव का कालखंड है 15 अगस का विशेश महत्वप है और आने वाले 25 साल के लिए देश जब सताब्दी मनाएगा तो हमारी 25 साल की यात्रा कैसी रहे हम कितनी तेज गती से चले कितनी नई उचाईयों को पार करे इसके संकल्प लेने का एक कालखंड है और उन संकल्पों के प्रती समर्पित हो करके देश को दिशा देना सदन देश का नित्तुत्व करे सदन के सभी मानने सदस्य राष्ट में नई उर्जा भरने के लिए निमित्य बने उस अर्थ में ये सत्र भी बहुत महत्वपून है ये सत्र इसले भी महत्वपून है कि इसी समय राष्ट्पधिपद और उपराष्ट्पधिपद के चुनाज हो रहे हैं आज मत्दान भी हो रहा है और इसी कालखंड में देश को नए राष्ट्पति नए उपराष्ट्पति उनका मार दर्शन प्रारंब होगा हम हमेशा सदन को संबाद का एक सक्षम माध्यम मानते हैं तीर सक्षेत्र मानते हैं जहां खुले मन से संबाद हो जरुवत प्रड़ का वाद विवाद हो आलोचना भी हो बहुत उत्तम प्रकार का एनालिजिस करके चीजों का बारिकियों से विश्ट्लेशन हो ताकि नीती और निणयों में बहुती सकारात्म योगदान हो सके मैं सभी आदनिय सांसदों से यही आगर करूँगा कि गहन चिंतन गहन चर्चा उत्तम चर्चा और सदन को हम जीतना ज़्यादा प्रोड़क्टिव बना सके सदन को जितना ज़्यादा फूटफुल बना सके उसलिए सब का सयोग हो और सब के प्रयास से ही लोकतंतर चलता है सब के प्रयास से ही सदन चलता है सब के प्रयास से ही सदन उत्तम निनय करता है और इसलिए सदन की गरिमा बढ़ाने के लिए भी हम सब अपने कर्तवियों का निर्वाह करते हुए इस सत्र का राष्ट हिप में सरबादी को प्योग करे और हर पल याद रखे कि आज़ादी के लिए जिनों ने अपनी जवानी खपा दी अपना जीवन खपा दिया जिन्द की जेलों में काटी कुछ ने शहादत स्विकार की उनके सपनों को ध्यान में रखते हुए और जब पंदरा आगश सामने है तब सजन का सरबादिक सकारात्म प्योगों यही मेरी सबसे प्रार्तना है आप सबका भी बहुत बहुत धन्यवाद